दोस्तों नमस्कार, फिर से एक अपडेट के साथ आपसे मिलता हूं। तो दोस्तों आपको एक मैसेज साझा करता हूं जो कि आपके लिए जो डिमांड है, और सच में दोस्तों <clears throat> बहुत से लोगों का कहना है कि सर मीटिंग में भी काफ़ी बातों को लोग कहते हैं कि हमारा इनकम वॉलेट से फंड कटना चाहिए, और बहुत का सवाल इसी प्रकार से कई बातों को लेके होता है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि आपने जो फंड कमाया है जिसे हम कहते हैं इनकम वॉलेट, आपने जो इनकम किया है उसे हम कहते हैं इनकम वॉलेट। जी हाँ दोस्तों, और ये जो आपका इनकम रहेगा जो यहाँ शो करेगा। जी हाँ दोस्तों, ये इस प्रकार से यहाँ शो करेगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपका फंड, आपका जो बैलेंस है दोस्तों रहेगा, तो सिस्टम क्या करेगी, ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लेगी। जी हाँ दोस्तों, ऑटोमेटिक डिटेक्ट करेगी। ओके, अगर मान लीजिए कि आपने इस फंड को कन्वर्ट कर दिया, यानी कि वॉलेट बैलेंस में, जिसे हम फंड वॉलेट कह सकते हैं, यानी कि टॉपअप वॉलेट कह सकते हैं, यानी कि जो इनकम वॉलेट है इसको आपने ले गया है टॉपअप वॉलेट में, तो आप इसको दोस्तों इस वाले वॉलेट में चला गया है। तो दोस्तों आपको घबराने की बात नहीं है कि आपका इनकम वॉलेट में नहीं है तो मैं किस प्रकार से Installment पे करूंगा। तो दोस्तों इस बात को ध्यान रखना है कि आपका जो फंड है इनकम वॉलेट में तो आपको ऑटोमेटिक डिटेक्ट हो जा रहा है, और दोस्तों आपका जो फंड है टॉपअप वॉलेट में यानी कि वॉलेट बैलेंस में, तो आपको मैनुअली आपको एक बार साइट को खोलना है, उसके बाद फिर से आपको थ्री लकीर पे जाना है दोस्तों। जैसा कि आपको यहाँ पर Installment पे करने का ऑप्शन आता है, यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर ही आपकी तीन लकीर देखने के लिए मिलता है दोस्तों। आपको इसको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों इसको क्लिक करेंगे आपको इस प्रकार से मेनू का बटन दिखना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर ही आपको फिर से आ जाना है लोन वाले एरिया पे। जी हाँ दोस्तों, ये लोन वाले एरिया पे आ जाना है, my loan पे। यहाँ पर आपको बताना चाहते हैं अभी आपको यहाँ पर आपको Installment पे करना है, तो फिर से आपको थ्री लकीर पे क्लिक कर देना है दोस्तों। जैसा कि आप पिछले वीडियो में देखे हैं, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर मेनू आ जाएगा। यहाँ पर आ रहा है my loan पे। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर my loan पे आना है। उसके बाद हाँ, ये ऑप्शन उनके लिए है जिन्होंने इनकम वॉलेट में अपना बैलेंस फंड नहीं रखा है या नहीं होगा किसी कारणवश, उन्होंने कन्वर्ट कर लिया हो वॉलेट में, यानी कि फंड वॉलेट में, जिसको हम टॉपअप वॉलेट के नाम से जान सकते हैं। तो दोस्तों वहां पर ले गया है तो उसको ये वाला ऑप्शन, ये वाला तरीका अपनाना अनिवार्य होगा। तो यहाँ पर आके देखेंगे दोस्तों, जैसे कि आपने लोन my loan को क्लिक किया तो आपको ये देखने के लिए मिलता है लोन रिक्वेस्ट और एक मिलता है लोन लिस्ट। जी हाँ दोस्तों, एक आपको लोन रिक्वेस्ट मिलता है और एक मिलता है लोन लिस्ट। तो हमें चलना है लोन लिस्ट में, क्योंकि आपने लोन ले रखा है, आपको करना है Installment पे। ओके दोस्तों, तो यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों इसको क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद आपको इस प्रकार से विंडो देखने के लिए मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ये जो लोन है कंप्लीट हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, व्यू इंस्टॉलमेंट में आप क्लिक करेंगे, आप यहाँ पर देखेंगे आपका इंस्टॉलमेंट किस प्रकार से है। तो दोस्तों यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखने के लिए मिलता है कि ये लोन पूरी रीति से क्या है, कंप्लीट हो चुका है। इसका इंस्टॉलमेंट है जो कंप्लीट हो चुका है दोस्तों। तो आप करना क्या है, आप नेक्स्ट लोन अप्रूव हमें करना है, कराना है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको यहाँ पर ये तो पेड हो गया, तो अगर आप यहाँ पर मैनुअली इसको कहते हैं, यानी कि आपके पास इनकम वॉलेट में फंड नहीं है, आपका फंड है वॉलेट इनकम, जिसको फंड वॉलेट में कह सकते हैं, सॉरी, यदि आपका फंड टॉपअप वॉलेट में आपने कन्वर्ट कर रखा है दोस्तों, तो यहाँ पर आपको इंस्टॉलमेंट में जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ से फिर से आपको पे करने का ऑप्शन आ जाएगा। इसलिए घबराने की बात नहीं है, ये पेड हो चुका है, लेकिन आप पे करने के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, टच करेंगे और कंफर्म करेंगे, ये सक्सेसफुल हो जाएगा और आपका पूरी तरीक़ा से इंस्टॉलमेंट कंप्लीट होता जाएगा दोस्तों। इस प्रकार से है तो बहुत अच्छी सुविधा है। ध्यान रहे, आपका इंस्टॉलमेंट अगर इनकम वॉलेट से पे नहीं हुआ है तो आपको साइट विजिट कर लेना है और देखना है कि हमारा ऑटोमेटिक डिटेक्ट हुआ है या नहीं। अगर नहीं हुआ है दोस्तों तो आपको तुरंत आपके लोन वाले रिक्वेस्ट पे आके, यो सॉरी लोन वाले ऑप्शन पे आके, लोन लिस्ट पे आके व्यू करना है, अपना लोन को देखना है, हमारा इंस्टॉलमेंट पे हुआ या नहीं हुआ है, उस हिस्ट्री को देखे, और नहीं हुआ है तो मैनुअली कर देना है। दोस्तों अब चलते हैं, यहाँ तो मेरा लोन हो गया है कंप्लीट, इंस्टॉलमेंट हो गया कंप्लीट। तो चलिए यहाँ पर लाइव देखते हैं क्या लोन फिर से अप्रूव करते हैं। जी हाँ हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, लोन फिर से अप्रूव करते हैं। बहुत से लोगों के दोस्तों की कहना होता है कि लोन किस प्रकार से अप्रूव होता है, लोन कैसे अप्रूव किया जाता है। दोस्तों यह बहुत सिंपल है, आपको वन बाय वन सारे लोन अप्रूव होते जाएंगे। जैसा कि मैं यहाँ पर फिर से मैं चलता हूँ my loan पे। जी हाँ दोस्तों, लोन अप्रूव कराना है, यहाँ से हम चलते हैं, इसको क्लिक कर जाते हैं। जैसे हम इसको क्लिक करते हैं दोस्तों, देखिए यहाँ से फिर से आपको क्या दिख रहा है, लोन रिक्वेस्ट। जी हाँ दोस्तों, ये वाले लोन वाले हमें करना है रिक्वेस्ट, तो हमें चलना है फिर से लोन रिक्वेस्ट के ऑप्शन पे। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमें लोन रिक्वेस्ट बैलेंस माइनस ये हो चुका है कंप्लीट। अब दोस्तों हमें इस वाले ऑप्शन पे चलना है। इस वाले ऑप्शन को लोन अमाउंट यहाँ सेलेक्ट करने के लिए ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ हमको सिंपली एक बार क्लिक कर देना है। जी हाँ दोस्तों, लोन रिक्वेस्ट पे हमें क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर देखिए सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ गया। तो दोस्तों ये तो हम अपना कंप्लीट हो चुका है, इसका लेन देन हमने कंप्लीट कर रखा है। अब करना है हमें दोस्तों सेकेंड वाला को अप्रूव करना है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर सेकेंड वाला को अप्रूव करना है। तो यहाँ पर आपको सिंपली टच कर देना है। टच करेंगे, देखिए यहाँ पर सेलेक्ट हो गया, अपना अमाउंट है जो सेलेक्ट हो गया दोस्तों। यहाँ पर देखिए फाइव थाउजेंड। अब यहाँ पर करना है हमें कंटिन्यू। जी हाँ दोस्तों, ये हमें करना है कंटिन्यू, आपको दिखाना है यहाँ में हमें लाइव। तो दोस्तों सॉरी, यहाँ पर पीछे हो जा रहा है, फिर से आते हैं लोन रिक्वेस्ट पे और फिर से सेलेक्ट कर लेते हैं दोस्तों। यहाँ पर सेलेक्ट कर लिए, आप आते हैं यहाँ कंटिन्यू पे, कंटिन्यू करते हैं और देखिए दोस्तों यहाँ पर पूछता है are you sure want to request for loan in your account. तो यहाँ से आप फिर से क्या लोन लेना चाहते हैं आपके अकाउंट पे। तो दोस्तों यहाँ पर ये कंफर्म करने के लिए बोलेगा, आपको फिर से लेना है तो कंफर्म कर लीजिए। यहाँ पर कंफर्म का बटन देखने के लिए मिल रहा है दोस्तों, कंफर्म रिक्वेस्ट टच करते हैं, हमारा लोन हो गया अप्रूव। तो दोस्तों बधाई हो, इस प्रकार से आप लोन को अप्रूव कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर आ, हमारा लोन अप्रूव हो चुका है, loan request submitted successful, amount पाँच हज़ार। जी हाँ दोस्तों, तो इस वाले को आप अप्रूव कर सकते हैं। अब लोन हमारा अप्रूव हुआ तो दोस्तों यहाँ पर आके लोन रिक्वेस्ट लिस्ट पे आके देखें तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि सत्ताईस मार्च, जी हाँ दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं सत्ताईस मार्च का डेट देख सकते हैं। यहाँ पर लोन रिक्वेस्ट लगाया गया है दोस्तों, जिसमें कि लोन जो पास होने वाला है दोस्तों ये है पाँच हज़ार का। जी हाँ दोस्तों, ये लोन जो मैंने रिक्वेस्ट डाला है पाँच हज़ार का, जिसमें हमें वापस करना है दोस्तों सिर्फ कितना, चार हज़ार। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर चार हज़ार ही वापस करना है और Installment हमारा रहेगा दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं ये है चार सौ का Installment रहेगा, जो कि हमें दस सप्ताह के लिए पे करना है। जी हाँ दोस्तों, दस सप्ताह यहाँ हमें वापस करना है टोटल। जी हाँ दोस्तों, चार हज़ार का वापसी होगा। और दोस्तों बम्पर पुरस्कार भी मिलेगा लास्ट में, ये है हमारा एक हज़ार का पुरस्कार जो दोस्तों कैशबैक के रूप में मिलेगा दोस्तों। और जो फर्स्ट जो मैंने किया था ये कैशबैक मुझे अप्रूव हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, जो चार सौ पचास रुपये ये कैशबैक है ये अप्रूव हो चुका है दोस्तों। जैसे आपने फर्स्ट Installment पूरा कंप्लीट करेंगे चार सौ पचास रुपया आपका बोनस के रूप में, कैशबैक के रूप में आपको मिलेगा, जैसा कि ये अप्रूव हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ देख सकते हैं ये अप्रूव हो चुका है। ये कंप्लीट हो जाने के बाद आपको चार सौ पचास रुपये कैशबैक मिलेगा। और सेकेंड में भी जैसे ये दस किस्त कंप्लीट हो गई, यानी कि चार हज़ार टोटल जमा आप कर लेते हैं दोस्तों, उसके बाद आपको यहाँ भी आपको एक हज़ार का बम्पर पुरस्कार यानी कि कैशबैक मिलेगा। तो दोस्तों इस प्रकार से धीरे धीरे आपको करते जाना है, वन बाय वन आपको सारा अचीवमेंट को अचीव करना है। तो दोस्तों वीडियो में नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी प्रकार के सारे वीडियो जो आ, कोई भी टेक्निकल प्रॉब्लम हो उसके बारे में भी आपको अपडेट दिया जाएगा, और कोई प्रॉब्लम होती है आप कमेंट बॉक्स में साझा कर सकते हैं। और जी हाँ दोस्तों, कोशिश करेंगे आपकी आ, समस्या का भी समाधान हो सके। जी हाँ दोस्तों, चलिए नमस्कार, टेक केयर।